हेलो स्टूडेंट्स, तो आज का जो हमारा सेशन है वो है कि फ्लोर बेस्ड पजल्स को हमें किस तरह से सॉल्व करना है। तो गाइज़, आप भी जानते हैं कि आज की डेट में जो हम बैंकिंग का एग्ज़ाम देते हैं तो उसमें नंबर ऑफ पजल्स सबसे ज़्यादा आती हैं, और उन पजल्स में अगर हमें अच्छे से अप्रोच बनानी है तो हमें पता होना चाहिए कि किस तरह से पजल्स को सॉल्व करना है, प्रैक्टिस करनी है। विदाउट प्रैक्टिस आप चीज़ों को सॉल्व नहीं कर पाएंगे, लेकिन प्रैक्टिस से पीछे क्या होना चाहिए, अप्रोच। तो उन्हीं कुछ एग्जाम्पल के साथ आज हम डिस्कस करेंगे कि हमारी फ्लोर बेस्ड पजल्स में अप्रोच कैसी होनी चाहिए। आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है, बस आपको अप्रोच सीखनी है, और जैसी अप्रोच आपकी अपनी हो गई आप कॉन्फिडेंट फील करेंगे, और जैसे ही आप कॉन्फिडेंट फील करेंगे एग्जाम्स में आप चीज़ों को अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। तो आपको पता ही है प्रैक्टिस करना होता है, संघर्ष करना पड़ेगा, लेकिन हम आपके साथ हैं। तो एक छोटी सी बात आप याद रखिएगा, राह संघर्ष की जो चलता है, राह संघर्ष की जो चलता है संसार को वही बदलता है, जिसने रातों से जंग जीती है सूर्य बनकर वही निकलता है। इसलिए हम देखते हैं किस तरह से अप्रोच बनाएं और उसके पीछे प्रैक्टिस करेंगे, और प्रैक्टिस करने के बाद आप डेफिनेटली चीज़ों को वर्कआउट कर पाएंगे। तो सबसे पहले हमारे दिमाग में आता है कि भाई ये puzzle है, तो ये puzzle किस कैटेगरी की है, इस puzzle को हमें कैसे सॉल्व करना है और हम शुरुआत कहाँ से करें। तो पहला पॉइंट हमारा ये होता है कि हम शुरुआत कैसे करें। तो जैसे हमने देखा तो हमारे फ्लोर बेस्ड पजल्स में हमें बोलता है कि वन टू सेवन फ्लोर्स हैं, या वन टू एट फ्लोर्स हैं, या वन टू नाइन फ्लोर्स हैं, या वन टू टेन फ्लोर्स हैं। तो जनरली जो हमें मिलता है वो मिलता है वन टू सेवन फ्लोर्स। तो कहता है कि वन टू सेवन फ्लोर्स हैं और फ्लोर्स पे हमें पर्सन्स को सेट करना है और उसके साथ में कोई ना कोई वेरिएबल हमें रिलेट करना है, राइट। तो हम इसमें क्या करेंगे, अब देखिए अगर इस puzzle में हम फ्लोर वाली जो puzzle है इसमें अगर हम पर्सन को बेस बनाएं या किसी वेरिएबल को बेस बनाएं तो puzzle तो हमारी हो जाएगी, लेकिन यह मुद्दा क्या है गाइस, यहाँ हमें ध्यान क्या रखना है, हमें कम समय में सॉल्व करना है। हमें एग्जाम में जब कम समय में सॉल्व करना है तो हमें ये भी समझना पड़ेगा कि हमें इस तरह का बेस लेना है जिससे कि हम इंफॉर्मेशन को इफेक्टिवली कंपेयर कर सकें, और जब हम इफेक्टिवली कंपेयर कर सकेंगे या हम टेक्निकल लैंग्वेज को ब्रेक कर सकें तो उसके लिए जब भी हमारा फ्लोर बेस्ड क्वेश्चन होगा तो उसमें जो हम बेस लेंगे वो किसको लेंगे, फ्लोर्स को लेंगे। बेस हमें लेना है फ्लोर्स को, फ्लोर्स जो आपको गिवन है और उसके आधार पे हमें फिर डेफिनेट, पॉसिबल और इनडेफिनेट कंडीशंस को कंपेयर करना है और फिर हमें उसको सॉल्व करना है और उससे रिलेटेड क्वेश्चंस के आंसर हमें देने हैं। चलिए तो देखते हैं क्वेश्चन में हमें किस तरह से चीज़ें गिवन है। तो हमें कहता है seven person A K L M N O and P living on seven different floors of a building. एक बिल्डिंग है, बिल्डिंग में सेवन फ्लोर्स हैं और फ्लोर्स पे आपको पर्सन को सेट करना है।
अब जब भी हमारा फ्लोर का क्वेश्चन आता है तो स्टूडेंट्स उसमें क्या गिवन होता है, देखो जब भी हमारा फ्लोर का क्वेश्चन आएगा तो हमें पहले से बोला जाता है कि जो फर्स्ट फ्लोर है वही हमारा लोअर मोस्ट या ग्राउंड फ्लोर है, उसके बाद second, then so on and the top most is seven. जैसे इस क्वेश्चन में हमें बोला गया वन टू सेवन फ्लोर्स है, तो वन टू सेवन फ्लोर में जो फर्स्ट फ्लोर है वही हमारा क्या होगा, ग्राउंड फ्लोर होगा। तो आपको ये मिस्टेक नहीं करनी है कि आप अपनी तरफ से ग्राउंड फ्लोर जीरो ले लें तो क्वेश्चन का आंसर गलत हो जाएगा। ठीक, अब इसमें हमारे सेवन फ्लोर्स हैं और सेवन फ्लोर्स में पर्सन्स को सेट करना है। पर्सन के साथ में हमें सब्जेक्ट दे रखी है और सब्जेक्ट जैसे आपको दे रखा है history, English, chemistry, biology, account, reasoning, physics, तो ये आपकी सब्जेक्ट है। तो हर पर्सन के साथ में हमें किसी न किसी सब्जेक्ट को रिलेट करना है। ठीक, तो यहाँ पे पहला हम क्या करेंगे, इस पजल में हमें समझ में आ गया कि ये floor based puzzle है। अब floor based puzzle है तो इसमें हमें जो बेस लेना है वो क्या लेना है, फ्लोर्स, राइट। तो हम क्या करेंगे, seven floors, one two three four five six seven, seven हमारे फ्लोर्स, राइट। जो फर्स्ट फ्लोर है हमारा वही क्या है, ग्राउंड फ्लोर है, वही हमारा लोअर मोस्ट है। First, second, third, four, five, six, seven. इस पर हमें पर्सन और पर्सन के साथ में हमें सब्जेक्ट को रिलेट करना है। ठीक है, तो पर्सन और पर्सन के साथ में सब्जेक्ट हमें यहाँ पे रिलेट करना है। ठीक, अब देखिए, अब हमें क्वेश्चन पढ़ते जाना है और चीज़ों को रिलेट करना है। हमसे क्या कहता है, A, A living on odd number floor but not on the floor number third. देखिए गाइस, उसने बोला कि ए जो है वो थर्ड फ्लोर पे नहीं है, तो हम क्या करते हैं, लेफ्ट साइड में नेगेटिव इंफॉर्मेशन को वर्कआउट करेंगे और राइट साइड में हमें जो रिलेशंस है, जो डेफिनेट कंडीशंस है या जो पॉजिटिव इंफॉर्मेशन है वो हमें फाइंड आउट करना है। ठीक, पर्सन और पर्सन के साथ में उनका सब्जेक्ट, राइट। अच्छा, हमें बोलता है ए थर्ड फ्लोर पे नहीं है, लेकिन जहां भी होगा किस पे होगा, और नंबर फ्लोर पे होगा। तो ए हमारा किस पे, फर्स्ट पे हो सकता है, फाइव पे हो सकता है और सेवन पे हो सकता है। अभी हमें ये कंफर्म नहीं है। उसके बाद हमें क्या कहता है, the one who like account live immediately above A. जहां भी ए होगा, ए से ऊपर क्या होगा, अकाउंट होगा। तो हमारी जो पॉसिबल कंडीशंस हैं, अभी हमें ए के बारे में कंफर्म नहीं है, तो उसका हमने पॉसिबल कंडीशंस को साइड में लिखा कि जहां भी ए होगा, ए से ऊपर क्या होगा, अकाउंट होगा, राइट। उसके बाद हमें क्या कहता है, कहता है only two person live between M and the who like account. ये भी हमें कंफर्म नहीं है। उसने कहा कि अकाउंट और एम के बीच में कितने फ्लोर हैं, दो फ्लोर हैं। आगे हमें कहता है जो हिस्ट्री है वो एम से ऊपर, जब एम हमें मिलेगा तो एम से ऊपर किसी भी और नंबर फ्लोर पे हिस्ट्री है। अब देखो, एक तो बोला जाता है इमीडिएटली अबव और एक बोला जाता है अबव। जब बोला जाए इमीडिएटली अबव तो जस्ट ऊपर, और जब बोला जाए अबव तो मीन्स ऊपर वो कहीं भी हो सकता है, राइट। अच्छा, फिर आपसे आगे क्या कहता है, ओनली थ्री पर्सन लिव बिटवीन एल और हिस्ट्री वाले के बीच में कितने फ्लोर हैं, थ्री फ्लोर्स हैं। तो जहां भी आपका हिस्ट्री होगा और एल होगा उनके बीच में कितने फ्लोर्स होंगे, थ्री फ्लोर्स होंगे। और आगे ये भी बोला गया है कि जो एल है उससे ऊपर क्या है, केमिस्ट्री है। तो जहां भी एल होगा उससे ऊपर क्या आएगा, केमिस्ट्री आएगा, राइट। अच्छा, आगे आपसे और बोला गया है कि जो फिजिक्स है उससे ऊपर क्या होना चाहिए, English होना चाहिए। तो फिजिक्स जहां भी होगा उससे ऊपर आपका English होना चाहिए। तो ये हमारी पॉसिबल कंडीशंस है। अब देखिए गाइस, अब यहाँ पे हम देखें हमारे पास कोई भी डेफिनेट कंडीशन नहीं है, राइट। अब देखो, या तो हमें क्वेश्चन में कुछ ना कुछ डेफिनेट कंडीशन मिली होती है, अगर डेफिनेट कंडीशन है तो क्वेश्चन थोड़ा सा हमारा आसान हो जाता है। अब यहाँ पे जब कोई डेफिनेट कंडीशन नहीं है तो हमें क्वेश्चन पॉसिबल कंडीशन से स्टार्ट करना है, और जब पॉसिबल कंडीशन से स्टार्ट करना है तो यहाँ पे हमें ध्यान देना है कि देखो कम से कम पॉसिबिलिटी कितनी होती है। अब जैसे अगर कोई डेफिनेट नहीं है तो कम से कम पॉसिबिलिटी होती है दो, और दो से कम क्या होता है, डेफिनेट होता है। तो कम से कम पॉसिबिलिटी दो होंगी या दो से फिर क्या होंगी, ज़्यादा होंगी। तो हमें स्टार्टिंग में थोड़ा देखना है कि हम ऐसे पर्सन से या ऐसे एलिमेंट से क्वेश्चन स्टार्ट करें जहां हमें कम से कम दो ही पॉसिबिलिटी चेक करनी पड़े, राइट। तो अब हम यहाँ पर देखें तो देखो ए के रेस्पेक्ट में देखते हैं तो ए के रेस्पेक्ट बोला है कि ए ऑड नंबर फ्लोर पे है लेकिन थर्ड फ्लोर पे नहीं है। अब ए थर्ड फ्लोर पे नहीं है, कहाँ पे हो सकता है, फर्स्ट पे हो सकता है, फिफ्थ पे हो सकता है और सेवेंथ पे हो सकता है। लेकिन उसने बोला कि जहां भी ए होगा, ए से जस्ट ऊपर क्या होना चाहिए, अकाउंट। तो हमें ऐसे पर्सन से स्टार्ट करना है जिसकी कम से कम पॉसिबिलिटी चेक करनी पड़े और जिसके रेस्पेक्ट में हम चीज़ों को लिंक कर सकें, रिलेट कर सकें, कोरिलेट कर सकें, राइट। तो यहाँ पे हम देखें ए के रेस्पेक्ट में अकाउंट, अकाउंट के रेस्पेक्ट में एम, एम के रेस्पेक्ट में हिस्ट्री, हिस्ट्री के रेस्पेक्ट में एल। तो there is a lot of conditions related to A, right. तो अब हम ए से स्टार्ट करें तो ए अगर हम सेवेंथ पे लेते हैं तो ए से ऊपर हम अकाउंट नहीं रख पाएंगे, राइट। इसलिए सेवेंथ पे तो ए आएगा नहीं, तो ए कहाँ हो सकता है, या तो फिफ्थ पे होगा या फिर फर्स्ट पे होगा। अब हमने क्वेश्चन स्टार्ट किया, दो पॉसिबिलिटी है। क्वेश्चन स्टार्ट किया, ए या तो हमारा होगा फर्स्ट पे, और फर्स्ट पे अगर कैंसिल होता है तो या फिर होगा किस पे, फिफ्थ पे होगा। अब हमने पॉसिबिलिटी को चेक करना स्टार्ट किया। अब अगर हम ए को, अब देखो हमने स्मॉल लिया है ए को, अगर ए कंफर्म हो जाता है तो हम उसे बड़ा कर देंगे, कंफर्म हो जाएगा ए। तो ए से ऊपर यहाँ पे क्या, अकाउंट, अकाउंट को हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं ए ऑब्लिक सी, ठीक है। अच्छा, क्या बोलता है, अकाउंट और एम के बीच में कितने हैं, दो पर्सन है। अब देखिए अकाउंट यहाँ पे है, दो नीचे पर्सन तो आएंगे ही नहीं, तो ऊपर थर्ड और फोर्थ फ्लोर को छोड़कर फिफ्थ पे क्या हो जाएगा, एम।
राइट। उसके बाद क्या कहता है, एम के रेस्पेक्ट में बोला कि एम से ऊपर, कंडीशन आपको दे रखी है, एम के रेस्पेक्ट में क्या है कि एम से ऊपर आपके क्या होना चाहिए, हिस्ट्री, और वो भी किस पे, ऑड नंबर पे। तो एम से ऊपर ऑड नंबर कौन सा है, सेवन, तो यहाँ पे हम क्या रखेंगे, हिस्ट्री, ठीक है। अब हिस्ट्री से रिलेटेड क्या कंडीशन है, कहता है हिस्ट्री और एल के बीच में तीन फ्लोर होने चाहिए। अब देखिए ऊपर तो हम एल रख नहीं सकते, तो नीचे एक दो तीन फ्लोर छोड़कर आपको क्या रखना है, एल, राइट। एल से ऊपर क्या कहता है, एल से ऊपर हमारा आना चाहिए केमिस्ट्री, तो यहाँ पे हमने क्या केमिस्ट्री को रिप्रेजेंट कर दिया शॉर्ट में, केमिस्ट्री, राइट। ये हमने कंडीशंस रखी और हमें फिर कहता है फिजिक्स ऊपर क्या होना चाहिए, English. अब देखिए यहाँ पे तो फिजिक्स English एक साथ आ नहीं सकते और यहाँ भी फिजिक्स और English नहीं आ सकता, केवल यहीं पे आ सकता है। तो यहाँ पे जब हम फिजिक्स और उससे ऊपर रखते हैं English, अब हमारे पास जो कंडीशंस आ चुकी हैं क्या उनसे रिलेटेड कोई इंफॉर्मेशन है? तो आपसे कहा गया कि एल, एल जो है, एल और ए दोनों के पास बायोलॉजी नहीं होना चाहिए। उसने बोला है neither L nor A likes biology. अब देखिए अगर यहाँ पर इस प्लेस पर और इस प्लेस पर अगर बायोलॉजी नहीं आएगा तो आप देखिए यहाँ अकाउंट आ चुका है, या केमिस्ट्री या फिजिक्स या English या हिस्ट्री, इन दोनों प्लेस पे अगर बायोलॉजी नहीं है तो बायोलॉजी को हम बाकी जगह रख नहीं पाएंगे। It means आप समझ रहे होंगे कि हमने पॉसिबल कंडीशन से क्वेश्चन स्टार्ट किया था। That means क्या हो गया कि ए की पॉसिबिलिटी यहाँ पे क्या हो गई, कैंसिल। तो ए कैंसिल, उसके रेस्पेक्ट में हमारे बाकी जो इंफॉर्मेशन है या पर्सन है वो भी क्या हो गए, कैंसिल। It means हमारा ए डेफिनेट हो गया और ए डेफिनेट हो गया कहाँ पे, फिफ्थ पे। तो ए से ऊपर हमारा क्या हो जाएगा, डेफिनेट अकाउंट। ये हमारे क्या आ गया, डेफिनेट कंडीशंस, राइट। हमसे क्या कहता है, अकाउंट और एम के बीच में दो थे, ऊपर तो एम आ नहीं सकता, तो नीचे एक और दो फ्लोर छोड़कर यहाँ पे एम क्या हो गया, ये भी हमारा डेफिनेट, ठीक। आपसे कहता है ये हमारा कैंसिल है, इसका हमें कंफर्म नहीं क्योंकि पॉसिबिलिटी कैंसिल हो गई थी। अच्छा, एम से ऊपर किसी भी और नंबर पे क्या होना चाहिए, हिस्ट्री होना चाहिए, या तो हिस्ट्री फिफ्थ पे होगा या फिर सेवन्थ पे। और हिस्ट्री के रेस्पेक्ट में कहता है कि हिस्ट्री और एल के बीच में तीन फ्लोर होनी चाहिए, राइट। अब देखिए अगर हम हिस्ट्री को यहाँ लेते हैं तो एक दो तीन फ्लोर छोड़कर यहाँ पर एल पॉसिबल नहीं है, it means यहाँ हिस्ट्री नहीं आएगा। तो एम से ऊपर दो ही हमारे ऑड नंबर है, फिफ्थ और सेवेंथ। सेवेंथ पे हिस्ट्री है नहीं तो फिफ्थ पे क्या आएगा, हिस्ट्री।
ये हमारा हो गया कंफर्म। ऊपर तीन फ्लोर छोड़कर एल हम रख नहीं सकते, प्लेस नहीं है, इसलिए नीचे एक दो तीन फ्लोर छोड़कर यहाँ पे क्या हो गया, एल इज कंफर्म। एल के रेस्पेक्ट में क्या बोला हुआ है कि एल से ऊपर क्या आएगा, केमिस्ट्री। तो ये हमारे क्या आ गया, डेफिनेट कंडीशंस आ गया। अब आपसे बोला गया था फिजिक्स से ऊपर क्या होना चाहिए, English होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर हम फिजिक्स और English एक साथ नहीं रख सकते हैं, ठीक है, नीचे भी नहीं रख सकते। तो इसका मतलब क्या हो गया, यहाँ पे क्या होगा, फिजिक्स होगा और फिजिक्स से ऊपर हमारा English होगा, ठीक है। अब देखिए chemistry, physics, English, history and account. तो देखिए हमारे पास यहाँ पे केमिस्ट्री, फिजिक्स, English, हिस्ट्री और अकाउंट। अब हमारे पास दो प्लेसेस बचे हैं, सेवेंथ और फर्स्ट। और हमें आगे बोला गया था कि एल, एल बायोलॉजी से रिलेट नहीं करता है। जब यहाँ पे बायोलॉजी अगर नहीं आएगा तो हमारा प्लेस कहाँ पे बचा है, सेवेंथ फ्लोर पे। तो यहाँ पे क्या हो गया, बायोलॉजी कंफर्म। लास्ट में एक स्पेस बचा और हमारा जैसे सब्जेक्ट आप देख रहे हैं तो लास्ट में सब्जेक्ट कौन सा बचा, reasoning. This is one of the interesting subject, right. तो हमने यहाँ पे किसको रखा, Reasoning को। तो सब्जेक्ट हमारे क्या हो गए, कंप्लीट। अब हम पर्सन्स की बात करें, एल एम ए। अच्छा, यहाँ पे हम देखें जो हमारी बची हुई इंफॉर्मेशन है तो उसमें हमें बोला हुआ है कि पी आपका ऑड नंबर फ्लोर पे बैठेगा, P live on the odd number floor. तो odd number floor first, third, fifth ये कंप्लीट है, तो सेवेंथ पे क्या हो गया, पी हो गया। अच्छा, और रिलेटेड जो बची हुई इंफॉर्मेशन है उसमें क्या कहता है, जो एन है कहता है कि एन से ऊपर क्या होना चाहिए, एन से ऊपर एक छोड़कर के होना चाहिए, और जो एन है वो केमिस्ट्री को लाइक नहीं करता है। अब देखिए एन सेकंड पे आएगा नहीं, या तो फोर्थ पे आएगा या फिर सिक्स पे आएगा। अगर हम सिक्स पे एन को रखें तो क्या ऊपर हम एक छोड़कर के रख पाएंगे, नहीं रख पाएंगे। इसीलिए हम एन को कहाँ पे रखेंगे, फोर्थ पे, एक ऊपर छोड़कर क्या आएगा, के। फाइन। लास्ट में एक स्पेस बचा और हमारा एक पर्सन बचा, कौन सा, ओ। सो इस तरह से हमने क्या किया, अपने इस क्वेश्चन को सॉल्व किया। तो प्रॉब्लम कोई नहीं है, बस हमारी अप्रोच अच्छी होनी चाहिए और हमें बेस लेना समझ में आना चाहिए और कंपैरिजन किस तरह से करना है वो हमें पता होना चाहिए। तो जिस तरह से हमने कंपैरिजन किया इस तरह से हम क्वेश्चन को सॉल्व कर पाए, राइट। सो अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, एक ऐसा ही क्वेश्चन लेते हैं और वहाँ पे हम दोबारा से देखते हैं किस तरह से हमें अच्छी अप्रोच बनानी है और चीज़ों को जल्दी सॉल्व करना है। आइए दूसरा क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। ऐसा ही floor based puzzle का एक क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन में क्या कहता है, Seven person P Q R S T U and V living on seven different floors of a building. इसमें भी क्या है, एक बिल्डिंग में सेवन फ्लोर्स हैं और सेवन फ्लोर्स पे हमें पर्सन्स को सेट करना है। इसमें क्या बोला गया है कि each of them travelling to different city, Delhi, Faridabad, Meerut, Mathura, Kanpur, Lucknow and Agra. इस puzzle में हमें पर्सन और पर्सन के साथ में सिटी को रिलेट करना है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, फ्लोर को एज अ बेस लेंगे। तो हमारे सेवन फ्लोर्स हैं, तो देखिए हमने फ्लोर को बेस लिया, one two three four five six seven, seven floors. Again first is ground floor lower most and seven is top most. अब देखिए हमें पर्सन और पर्सन के साथ में सिटी को रिलेट करना है, ठीक है। तो हर फ्लोर पे एक पर्सन बैठेगा और पर्सन के साथ में हमें उनकी सिटी को रिलेट करना है। चलिए अब क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन में क्या कहता है, कहता है कि only three person live above the floor on which P is living. तो जिस पे पी है उससे ऊपर केवल तीन फ्लोर हैं, तो ये कंडीशन क्या हो गई, डेफिनेट। तो यहाँ पे हम देखें कि सेवन, सिक्स और फिफ्थ, अगर हम तीन फ्लोर छोड़कर तो पी हमारा किस पे बैठेगा, फोर्थ पे, क्योंकि उसने बोला है पी से ऊपर केवल कितने फ्लोर होने चाहिए, तीन फ्लोर होने चाहिए। तो ये क्या हो गया, डेफिनेट हो गया। अब इसी से आगे कहता है only one person live between one who travelling to Agra and P. P यहाँ पर है। अब देखिए यहाँ पे पी के एक फ्लोर छोड़कर आगरा होना चाहिए। अब उसने ये नहीं बोला है कि अबव या बिलो। अब देखिए ऊपर भी एक पर्सन छोड़कर आगरा आ सकता है और नीचे भी एक पर्सन या फ्लोर छोड़कर आगरा आ सकता है। तो यहाँ पे क्या हो गया, पॉसिबिलिटी स्टार्ट हो गई। अब हम दोनों पॉसिबिलिटी को एक साथ चेक कर सकते हैं, या तो आगरा यहाँ पर आएगा या फिर आगरा यहाँ पर आएगा। हमने उसे स्मॉल में ले लिया, अगर वो कंफर्म हो जाएगा हम उसे बड़ा कर देंगे, ठीक है। अब आगे आपसे कहता है यू जो है वो फरीदाबाद, जहां भी फरीदाबाद होगा उससे नीचे क्या होगा, यू होगा। तो ये हमें कंफर्म नहीं है। तो देखो जहां भी फरीदाबाद होगा, फरीदाबाद से नीचे क्या होना चाहिए, यू होना चाहिए। और इसमें बोला हुआ है कि फरीदाबाद और फरीदाबाद इवन नंबर फ्लोर पे ही बैठेगा। अब इवन नंबर फ्लोर पे अगर हमारा आगरा सिक्स पे होता है तो फरीदाबाद सेकंड पे हो सकता है, आगरा अगर सेकंड पे होता है तो फरीदाबाद सिक्स पे हो सकता है, या फरीदाबाद फोर्थ पे भी हो सकता है। तो हमें इसके बारे में कंफर्म नहीं है। हमने यहाँ पे लिख दिया कि फरीदाबाद जहाँ भी आएगा वो इवन नंबर फ्लोर पे आएगा, राइट। फिर हमें आगे क्या कहता है, कहता है कि only three person live between the one who travelling to Agra and Meerut. Agra और मेरठ के बीच में तीन लोग हैं। अब देखिए अगर हम आगरा को यहाँ लेते हैं तो ऊपर तो तीन पर्सन होंगे नहीं, राइट। एक दो तीन छोड़कर यहाँ पे क्या हो जाएगा, मेरठ।
एक बात, यदि हम आगरा यहाँ पे लेते हैं तो नीचे तीन पर्सन होंगे नहीं, तो ऊपर एक दो तीन छोड़कर यहाँ भी क्या हो जाएगा, मेरठ। तो इसका मतलब समझ में आया कि यहाँ पे आगरा होगा या फिर क्या होगा, मेरठ होगा, यहाँ पे आगरा होगा या फिर क्या होगा, मेरठ होगा। तो ये हमारा इस तरह से आ गया। उसके बाद हमसे कहता है टी आर से ऊपर है। अब आर और टी का हमें पता नहीं, लेकिन जहां भी आर होगा उससे ऊपर क्या होना चाहिए, टी होना चाहिए। और उसके रेस्पेक्ट में आगे कहता है कि T is not travelling to Meerut, लेकिन मेरठ यहाँ भी हो सकता है और मेरठ यहाँ भी हो सकता है। तो जहाँ भी टी आएगा वो मेरठ से बिलोंग नहीं करेगा। हमने क्या कर दिया, यहाँ पे क्रॉस कर दिया। आगे हमसे कहता है only two person live between Q and the one who travelling to Kanpur. और अगर हम सेंटेंस को एकदम कोरिलेट करें तो कहता है the one travelling to Kanpur live below the floor on which Q is living. तो यहाँ पे उसने कहा कि जहां भी आपका क्यू होगा, क्यू से दो फ्लोर नीचे कानपुर होगा। तो हमें देखना है कि ये कहाँ पे पॉसिबल है। अब देखिए कानपुर को हम यहाँ तो रख नहीं सकते क्योंकि कानपुर क्यू से नीचे आना चाहिए, और यहाँ भी अगर हम कानपुर रखते हैं तो दो फ्लोर छोड़कर ऊपर तो जगह नहीं है, और क्यू से दो फ्लोर नीचे कानपुर आना चाहिए, तो यहाँ पे कानपुर नहीं आ सकता, राइट। या तो कानपुर यहाँ पे आ सकता है, ठीक है, और या फिर कानपुर यहाँ पे आ सकता है। और अगर हम यहाँ पे कानपुर लेते हैं तो दो फ्लोर छोड़कर यहाँ पे क्या ऑलरेडी पी बैठा है, तो यहाँ पे कानपुर नहीं आ सकता। तो कानपुर की कितनी पॉसिबिलिटी है, दो पॉसिबिलिटी है। तो अगर हम इसमें देखें आगरा मेरठ हमारा कंफर्म है, ये यहाँ पे आगरा या फिर मेरठ, यहाँ पे आगरा या फिर मेरठ, और हमें बोला हुआ था फरीदाबाद इवन नंबर पे है और कानपुर या तो फोर पे होगा या थर्ड पे होगा। अब फरीदाबाद सिक्स पे पॉसिबल है नहीं, सेकंड पे पॉसिबल है नहीं, तो फरीदाबाद का प्लेस कंफर्म हो जाता है। और जब फरीदाबाद फोर्थ पे कंफर्म हो जाएगा, उससे नीचे यू आ जाएगा, तो यहाँ पर आपका कानपुर कंफर्म हो जाएगा, क्योंकि कानपुर यहाँ भी नहीं, यहाँ भी नहीं, फोर्थ पे फरीदाबाद कंफर्म है, ठीक है। और यहाँ पे हम कानपुर ले सकते हैं और नीचे हम ले नहीं सकते थे क्योंकि यहाँ कानपुर लेने से ऊपर दो छोड़कर क्यू पॉसिबल नहीं था। तो यहाँ पे क्या क्या कंफर्म हो गया, कानपुर, ठीक है। ऊपर एक दो, यहाँ पे क्या हो गया, क्यू, ठीक है। अब उसके बाद देखो क्यू पी एंड यू ये आपके कंफर्म है। अच्छा, आपसे क्या कहता है, आर से ऊपर क्या होना चाहिए था, टी, आर से ऊपर टी होना चाहिए। अब देखिए यहां तो आर टी एक साथ आ नहीं सकते, यहां भी नहीं आ सकता, केवल यहीं पे हमारी प्लेस बचती है। तो यहां पर हम आर रखेंगे और आर से ऊपर क्या हो जाएगा, टी। और उसने बोला था कि जहां भी टी होगा टी मेरठ से बिलोंग नहीं करेगा या मेरठ ट्रेवल नहीं करेगा। तो टी यहाँ पे है तो यहाँ मेरठ नहीं आ सकता है, तो यहाँ पे क्या हो गया, आगरा। और यहाँ पे जब आगरा हुआ तो ऊपर क्या हो गया, मेरठ। इतना हमारा कंफर्म। तो R confirm, T confirm, U confirm, P confirm और क्यू कंफर्म। आगे बची इंफॉर्मेशन में क्या कहता है? कहता है S does not live immediately above और इमीडिएटली बिलो पी। जो एस है वो पी से जस्ट ऊपर और नीचे नहीं है। अब यहाँ पी से जस्ट ऊपर एस नहीं आ सकता है, तो हमारे पास दो प्लेसेस हैं, तो सेवन पे क्या आएगा? एस। और बचा हुआ पर्सन, ऊपर आपसे बोला गया था एक पर्सन बचा है, वो कौन है? वी। वी हो गया हमारा फिफ्थ फ्लोर पे, राइट। अब हम जो बची हुई इंफॉर्मेशन उसे देख लें तो उसमें कहता है कि आपका जो दिल्ली से बिलोंग करेगा या दिल्ली ट्रेवल करेगा वो क्यू से ऊपर या नीचे नहीं होना चाहिए, ना तो जस्ट ऊपर ना जस्ट नीचे। तो यहाँ पे दिल्ली जब नहीं आएगा इन दो प्लेसेस में, तो हमारे पास प्लेस कौन सी बची? नीचे। तो यहाँ पे क्या हो गया, जो आर है वो कहाँ ट्रेवल करेगा? दिल्ली। प्लेस दो बची है, वी से रिलेशन दे रखा है कि वी मथुरा ट्रेवल नहीं करता है, तो इन दो प्लेसेस में से यहाँ मथुरा नहीं आएगा तो ऊपर आएगा मथुरा, और यहाँ बचा हुआ सिटी जो कि हमें दे रखा है लखनऊ। इस तरह से हमने क्या किया, अपने क्वेश्चन में चीज़ों को अरेंज कर दिया है। तो यहाँ पे हम क्या सीखा हमने कि हमें बेस लेना है, बेस लेने के बाद चीज़ों को सिस्टमेटिक अरेंज करना है और जो पॉसिबल कंडीशंस हैं उसको साइड में लिख लेना है, जिससे कि जब हम संभावना या पॉसिबिलिटी चेक करें तो उनकी हेल्प से हम चीज़ों को व्यवस्थित कर पाएँ और पॉसिबिलिटी चेक कर पाएँ। तो इस तरह से हमने क्वेश्चंस को सॉल्व किया। और अगर आपको ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है, बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि आप भी जानते हैं कि आज के एग्जाम में हमारे नंबर ऑफ पजल्स ज़्यादा से ज़्यादा आती हैं। जब तक आप पजल्स में अच्छी प्रैक्टिस नहीं करेंगे या अच्छी अप्रोच नहीं होगी, आप एग्जाम्स में चीज़ों को वर्कआउट नहीं कर पाएंगे। इसलिए आपको अगर ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है तो जैसा कि हम बैंकर्स अड्डा साइट पे पहले से हम पजल्स टेस्ट सीरीज़ लॉन्च कर चुके हैं, तो अगर आपको ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है तो आप बैंकर्स अड्डा साइट पे जाइए और वहाँ Reasoning की पजल्स की टेस्ट सीरीज़ लगा सकते हैं, जिससे कि आप अपने आप में कॉन्फिडेंट फील करेंगे और नंबर ऑफ क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने के बाद आप एग्जाम्स में भी अच्छे से चीज़ों को सॉल्व कर पाएंगे।